नमस्कार जी।
सत साहेब जी।
क्या नाम है जी आपका?
Kalyani दासी।
कहाँ से हैं जी आप?
छत्तीसगढ़ रायपुर।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा आपने कब ली?
सर हम संत रामपाल जी महाराज जी नाम दीक्षा 2014 में लिए।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं करती थीं?
संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने से पहले हम अन्य जो धर, हमारे हिंदू धर्म के देवी देवता हैं उनकी भक्ति करते थे सर।
तो फिर आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में कैसे आईं?
सर ऐसा हुआ, हमारे पति हैं, उनके मतलब फ्रेंड है जो भैया, उन लोग पहले से नाम दीक्षा लिए हुए से, संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लिए हुए से। तो उन्होंने कहा कि हमारे हस्बैंड से कि आप भी एक आध बार चलो हरियाणा, संत रामपाल जी महाराज जी का सत्संग सुनिएगा। वो मानव हमें किस मनुष्य जीवन का किस लिए मिला है, हमको भक्ति करने के लिए वो सही भक्ति बता रहे हैं, सभी शास्त्रों को प्रमाण करके बता रहे हैं। तो आप चलिए, आप नाम दीक्षा ले चाहे ना ले, पर एक बार आप चलिए। तो हम लोग भी सोचे कि चलो नहीं जाना चाहिए। तो हम लोग घूमने के पर्पस पे गए थे सर कि हम देख के आते हैं। और वहाँ जाने के बाद हमारे हस्बैंड को बहुत ही अच्छा लगा कि ये सच सच में जो बता रहे हैं, इतना ज्ञान जो आज तक कोई भी हमारे गुरु है, जो भी गुरु हैं, हम लोग भागवत वगैरह भी देखे हैं, वो कभी हम लोग ऐसा ज्ञान नहीं सुने हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं तो नाम दीक्षा लूँगा, आप लोग ही कि नहीं संत रामपाल जी महाराज जी से। तो मेरे को उस समय इतना ज्ञान नहीं था सर, मैं सत्संग सुनी ज़रूर थी पर मेरे को उतना विश्वास नहीं था। फिर भी मैं सोची कि जब वो ले रहे हैं तो मेरे को भी लेना चाहिए, तो मैं भी नाम दीक्षा ली।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या लाभ मिले?
संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा ले, लेने के बाद बहुत ही लाभ हुए, और इतना लाभ सर कि बता नहीं सकती, बता बताते बताते मैं थक जाऊंगी सर, पर उनका लाभ कमी नहीं रहेगा, ऐसा लाभ है सर। क्या है, मेरे दो बच्चे पहले के हैं, तीसरा क्या है, जब अभी ये 2018 में मेरी प्रेगनेंसी हुई सर, तो हम डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर बोला आपका प्रेगनेंसी है और हम देख लेते हैं सोनोग्राफी करके कि ठीक है कि नहीं, आप रख सकते हो कि नहीं। जब सोनोग्राफी किए सर तो डॉक्टर बोलते हैं कि आपका बच्चा मतलब रुका ज़रूर है पर नॉर्मल नहीं है, आप इसको अबॉर्शन करा दो क्योंकि आगे चल के ये कुछ भी हो सकता है, विकलांग हो सकता है या मान मानसिक से कोई भी परेशानी हो सकता है, ये सही नहीं है, जैसे नॉर्मल बच्चे हैं वैसा नहीं होगा, ऐसा बोल दिए थे सर डायरेक्ट। तो हम भी डर गए, हम बोले कि नहीं हम नहीं रखेंगे इसको, अबॉर्शन कराएंगे। तो फिर हम प्रार्थना लगाएं तो प्रार्थना में संत रामपाल जी महाराज जी बोले कि आप भक्ति करो, परमात्मा सब ठीक कर देंगे। तो हम कुछ नाम खंड कर दिए थे भगत जी, जिसके कारण ये परेशानी हो गया था। तो सबसे पहले हम हरियाणा गए, वहाँ जाके हम शुद्धिकरण करा के यहाँ आए। तो संत रामपाल जी महाराज से फिर अरदास लगाई कि हम लोग नाम शुद्धिकरण करा लिए हैं, अब कैसा करें? तो बोले कि आप एक बार और सोनोग्राफी कराओ, मालिक रजा करेंगे। तो हम लोग जब फिर से सोनोग्राफी कराए ना सर, तो जो डॉक्टर सोनोग्राफी पहले किए थे वो एक पहले करवाए थे तो दो महीने का था, फिर ऐसे तैसे हम लोग वहाँ से आने के बाद ढाई पौने तीन महीने का हो गया। तो जब पहले के सोनोग्राफी की रिपोर्ट को देखे और अभी के देखे तो बोलते ये क्या चमत्कार है। डॉक्टर बोले, डॉक्टर जब सोनोग्राफी कर रहे थे पहले का देखे, बोलते इतने जल्दी कैसे चेंज हो गया रिपोर्ट, आप किसको मानते हो? बोले वहीं पे ही। मैं बोली हम संत रामपाल जी महाराज जी की भक्ति करते हैं और पहले का रिपोर्ट ऐसा था। तो हम लोग को डॉक्टर तो बोल दिए थे कि आप अबॉर्शन करा लो, पर हम लोग नहीं, परमात्मा संत रामपाल जी महाराज पर विश्वास करके इस बच्चे को रख रहे हैं। तो डॉक्टर ने बोला ये बहुत ही अच्छा है, कुछ नहीं हुआ है, ये आपका पहले का रिपोर्ट है, ये अभी का रिपोर्ट में ये बहुत बड़ा चमत्कार है, डॉक्टर खुद ही बोले। और जब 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 मैं जाती थी चेकअप के लिए तो पहला रिपोर्ट देखते थे सर, तो डायरेक्ट बोल देते थे कि आप किसको मानते हो और किस हिसाब से आपका ये रिजल्ट मतलब चेंज हो गया। जब जब सोनोग्राफी कराती थी सर, अच्छा ही आता था फर्स्ट रिपोर्ट और ये पहले अभी के रिपोर्ट से उन लोग बहुत चौंक जाते थे सर। सर ये बच्चा वही है जिसको डॉक्टर ने एबनॉर्मल बोल दिया था, सही नहीं है, पर परमात्मा संत रामपाल जी महाराज जी की कृपा से आज ये बच्चा इतना स्वस्थ है। आ, सर ये हमारा रिपोर्ट है जिसमें एबनॉर्मल प्रेगनेंसी दिखाया है, सही नहीं है, बिल्कुल बच्चा नहीं रख सकते हो, ऐसा इसमें इस रिपोर्ट में दिखाया है सर। अब डॉक्टर ने अबॉर्शन कराने की भी सजेशन दे दिए थे, दवाई भी लिख दिए थे कि आप ये दवाई ले सकते हो, ऐसा बोल दिए थे सर। हम संत रामपाल जी महाराज जी से ना अरदास लगाने के बाद की रिपोर्ट है, इसमें बहुत ही अच्छा है रिपोर्ट और पूरा अच्छा है बोले हैं डॉक्टर कि इसमें कोई परेशानी नहीं है, ये बच्चा आप रख सकते हो, ऐसा बोला गया है सर। और डॉक्टर ये बोल रहे थे कि आप किस भगवान को मानते हो जो एक महीना भी नहीं था, बस मात्र पंद्रह बीस दिनों का रिपोर्ट, पहले के रिपोर्ट और अभी के रिपोर्ट में कैसे चेंज हो गया। पहले का रिपोर्ट इतना ख़राब था, एबनॉर्मल था, और अभी के रिपोर्ट में इतना चमत्कार, इतना अच्छा बच्चा, ये कैसे, आप किस भगवान की भक्ति करते हो, ऐसा डॉक्टर में पूछ रहे थे मेरे को। तो हमने बताया कि हम संत रामपाल जी महाराज जी की भक्ति करते हैं, वो सभी शास्त्रों को प्रमाण करके ज्ञान बताते हैं, जिससे हमें लाभ होता है सर। और भी बहुत कुछ लाभ हुए हैं। हम किराए के घर में रहते थे सर, और परमात्मा से एक दिन हम रोते हुए प्रार्थना किए कि आ, मालिक आप ही हमें कुछ सहारा दीजिए, इतना खर्च है और तीन बच्चे हैं। परमात्मा ने साल साल नहीं पूरा सर, और परमात्मा ने इतना बड़ा घर हमें दिला दिया कि हम बता नहीं सकते सर। संत रामपाल जी महाराज जी ने इतना लाभ दिया है सर, बहुत ही लाभ दिया है। और आर्थिक लाभ, बच्चों का परेशानी से दूर और शारीरिक लाभ सर, और बहुत सारे लाभ होते रहते हैं सर। और मेरी इस लाभ को देखते हुए सर हमारे सासू माँ और ससुर जी जो हैं, ये सब चमत्कार देख के सर बहुत खुश हुए और सत्संग सुनते सुनते उनको भी बहुत अच्छा लगा कि ये सच में ज्ञान बता रहे हैं, सभी शास्त्रों के अनुसार बता रहे हैं। तो उन लोग भी नाम दीक्षा ले लिए सर और बहुत अच्छे से भक्ति कर रहे हैं। मेरी सासू माँ को थोड़ा सा आँख में प्रॉब्लम था सर, देखने में बहुत धुंधला दिखता था, वो भी बहुत उनको लाभ हुआ है। और मेरे ससुर जी थे, उनको चर्म रोग था सर, तो वो उनको भी बहुत लाभ हुआ है, सब अभी अच्छा है सर।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ मिले। यहाँ पर सवाल उठता है, डॉक्टर्स ने आपको बताया कि आपको ऑपरेशन कराना पड़ेगा और आपको दवाई भी दे दी और ऑपरेशन की तारीख भी दे दी, लेकिन आपने संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ली और आप ठीक हो गई और वो बच्चा आज तीन साल का है। आपने नेगेटिव रिपोर्ट भी दिखाई और पॉजिटिव रिपोर्ट भी दिखाई, तो ऐसा कैसे संभव हो रहा है जहाँ मेडिकल साइंस फेल हो रहा है वहाँ संत रामपाल जी महाराज उस बीमारी को ठीक कर रहे हैं?
सर संत रामपाल जी महाराज हमें सही भक्ति बता रहे हैं सर, और गुरु गुरुएँ जो बता रहे हैं ना, वो अपने मनमाना हिसाब से भक्ति बता रहे हैं। ये जो शास्त्र के अनुसार भक्ति बता रहे हैं, इससे हमको लाभ होता है सर। ये सबसे पहले तो हम मेडिसिन को आगे मानते हैं सर, लेकिन उससे बड़ा हमारा परमात्मा है संत, उसके हिसाब से हमें संत रामपाल जी महाराज सभी शास्त्रों शास्त्रों के इस हिसाब से भक्ति बता रहे हैं और सही भक्ति के कारण ही हमको लाभ होता है सर।
जो दर्शक आज आपको टीवी पर देख रहे हैं, खास करके महिलाएं, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगी?
हम सभी भाई बहन से यही प्रार्थना करते हैं कि आपका मनुष्य जीवन मिला है, उसको आप भक्ति करो और लाभ उठाओ। ये सत्संग संत रामपाल जी महाराज जी का चैनल पे आता है, तो उसमें पीली पट्टी जो चलती है उसके नीचे नंबर कुछ दिए रहते हैं, उसमें आप कांटेक्ट करो और कांटेक्ट करके जगह जगह नामदान केंद्र है, उससे आप संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा ले सकते हैं।
धन्यवाद जी।
सत साहेब जी।